नमस्कार बच्चों, welcome back to my YouTube channel geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ Pol Science की और कंटिन्यू रखेंगे हमारी class tenth SST social science की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज को। ये जो हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है, इस सीरीज में हम chapter wise most important questions आपके साथ शेयर करते हैं। मोस्ट ऑफ द चैप्टर्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, कुछ चैप्टर्स हमारे पेंडिंग है जिसको हम विद इन 15 डेज कवर करने की कोशिश करेंगे। इस सीरीज में हम क्या करें, इस सीरीज में एक्चुअली में हम थ्री टाइप के क्वेश्चंस है वो आपके साथ शेयर करें। वो थ्री टाइप के क्वेश्चंस कौन से हैं? देखिए, फर्स्ट टाइप के वो क्वेश्चन है जो चैप्टर के मेन थीम या फिर मेन कंसेप्ट को कवर करते हैं। देखिए, चाहे आपकी कोई भी क्लास हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो आपका हिंदी हो, इंग्लिश हो, मैथमेटिक्स हो, साइंस हो या फिर वो एसएस हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, हर सब्जेक्ट में थर्टी परसेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जो थीम या कंसेप्ट से जुड़े होते हैं। ओके, और आपके एग्जाम में, आपके बोर्ड एग्जाम में जो 75% क्वेश्चंस रहते हैं वो क्वेश्चंस इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड होते हैं, यानी कि ये टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज़्यादा फोकस हमने इन्हीं 30% टॉपिक के ऊपर किया है। जैसे आपने कई बार देखा होगा कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होते हैं वो उतना ज़्यादा स्टडी के ऊपर फोकस नहीं करते, लेकिन स्कोर अच्छा ले जाते हैं। अब स्कोर अच्छा ले जाते हैं, it means that उन्हें एटलीस्ट ये आइडिया रहता है कि कौन से टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है, वो उनके ऊपर फोकस करते हैं, थोड़ी सी मेहनत करते हैं, टू थ्री मंथ्स भी उन्होंने फोकस कर लिया तो एटलीस्ट 75 टू 80% के आसपास वो स्कोर ले जाते हैं, वो इसीलिए ले जाते हैं। ओके, तो सबसे पहले हमने फोकस किया इसी टाइप के कंसेप्ट के ऊपर, टॉपिक्स के ऊपर या क्वेश्चंस के ऊपर। उसके बाद बात आती है सेकंड टाइप के क्वेश्चंस की। सेकंड टाइप के वो क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड एग्जाम में कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे आपको दिखाई देंगे, अगर आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को चेक करोगे तो जो क्वेश्चंस हर बार आपके एग्जाम में आते हैं, हर बार बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, लिटिल बिट उनकी लैंग्वेज चेंज हो जाती है, तो उन क्वेश्चंस को भी हमने इस सीरीज में इंक्लूड किया है। उसके बाद थर्ड टाइप के क्वेश्चन है जो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है, आजकल उनको भी अच्छा खासा वेटेज दिया जा रहा है, तो उनको भी हमने इस सीरीज में इंक्लूड किया है। आज का हमारा चैप्टर रहेगा आपका Pol Science का थर्ड चैप्टर है, न्यू एडिशन के अकॉर्डिंग, जो न्यू बुक्स है उसके अकॉर्डिंग, और जो ओल्ड बुक्स है उसके अकॉर्डिंग ये फोर्थ चैप्टर है, that is जाति, धर्म और लैंगिक मसले। ओके, इस चैप्टर से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे वन मार्कर की, उसके बाद बात करेंगे टू और थ्री मार्कर की, और एंड में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर से रिलेटेड जो फाइव मार्कर या लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस बनेंगे। Let's begin, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वन मार्कर क्वेश्चन के ऊपर हम फोकस करेंगे। इसमें देखिए फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, श्रम के लैंगिक विभाजन से आप क्या समझते हैं? श्रम के लैंगिक विभाजन से आप क्या समझते हैं? देखिए यहाँ क्वेश्चन से हमारा काफ़ी सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाता है कि श्रम का बंटवारा, काम का बंटवारा किसके आधार पे, लिंग के आधार पे। कि श्रम के लैंगिक विभाजन का अर्थ है पुरुषों और महिलाओं के बीच में उनके लिंग के अधिक के आधार पर काम का बंटवारा होना, कार्य का बंटवारा होना। देखिए इंडिया की पर्टिकुलरली बात करें तो अपने यहाँ पे ये माना जाता है कि महिलाओं का काम है खाना बनाना और बच्चों की देखभाल करना, और ये माना जाता है कि पुरुषों का कार्य है घर से बाहर कमाई करना, कमाना। ओके, ऐसा माना जाता है। किस आधार पे माना गया? ये माना गया लिंग के आधार पे। हालांकि ये कोई ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलरली ऐसा होना चाहिए, लेकिन ये परंपरा चलती रही है और उसको इस तरीके से माना जाता रहा है। तो इसी श्रम का लैंगिक विभाजन कहते हैं। हालांकि अगर पश्चिमी देशों की बात करें तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, कहीं से लिखा हुआ थोड़ा ही है कि घर का काम करना, कपड़े धोना, खाना बनाना सिर्फ फीमेल का ही टास्क है, कोई भी कर सकता है। ओके, या बांट करके भी किया जा सकता है, लेकिन अपने यहाँ पर लिंग के आधार पर ऐसे काम का बंटवारा किया हुआ है। तो इसे बोलते हैं श्रम का लैंगिक विभाजन। यानी कि श्रम के लैंगिक विभाजन का अर्थ है पुरुषों और महिलाओं के बीच में उनके लिंग के आधार पर काम का बंटवारा करना। सेकंड क्वेश्चन रहेगा, नारीवादी आंदोलन क्या है? वह आंदोलन जो जीवन के सभी पहलुओं में, सभी पक्षों में पुरुषों और महिलाओं की समानता का समर्थन करता है, उसे हम नारीवादी आंदोलन बोलते हैं। ओके, फेमिनिस्ट मूवमेंट उसको हम कहेंगे। यानी कि वो आंदोलन जो ये चाहता है कि महिलाएं और पुरुष हैं उनमें समानता होनी चाहिए, हर पक्ष में, हर पहलू से समानता होनी चाहिए, कहीं पर किसी भी आधार पर भी लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार का जो आंदोलन, जो इस प्रकार की विचारधारा का समर्थन करता है, उस आंदोलन को बोलते हैं नारीवादी आंदोलन। ओके, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा यहाँ से थर्ड हमारा क्वेश्चन रहेगा, किन्हीं दो देशों के नाम लिखिए जिनमें सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी काफ़ी ज़्यादा है। दो देशों के नाम बताने, तो देखिए वो है स्वीडन और नॉर्वे। जब हम एचडीआई रैंकिंग की बात करते हैं ना, ये देश वहाँ पर भी टॉप में मिलते हैं। जहाँ पर महिलाओं का सम्मान अधिक है वो देश हमें विकसित देशों की जो सीरीज़ है, जो लिस्ट है, उसमें हमें बहुत आगे मिलेंगे। ओके, तो किन्हीं दो देशों के हमें नाम बताने हैं जहां सार्वजनिक पब्लिक लाइफ में फीमेल की पार्टिसिपेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो वो है स्वीडन और नॉर्वे। उसके बाद देखिए फोर्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा इस चैप्टर में से वन मार्कर में इंपॉर्टेंट, पितृसत्तात्मक समाज क्या है? पितृसत्तात्मक समाज क्या है? ओके, देखिए पितृ मतलब पिता और सत्ता आप समझते होंगे कि जहां पर पिता का दबदबा होता है, यानी कि पुरुष का दबदबा होता है। तो यहाँ पे पूछा गया पितृसत्तात्मक समाज क्या है? तो देखिए पुरुषों द्वारा नियंत्रित एक समाज जिसमें वे अपनी शक्ति का उपयोग अपने लाभ के लिए करते हैं, यानी कि ऐसा समाज जहां पर पुरुषों का दबदबा हो तो उसे हम पितृसत्तात्मक समाज कहेंगे। ओके, जहां पर पुरुषों का दबदबा, जैसे अगर हम बात करें भारतीय समाज की, तो भारतीय समाज में भी ऐसा ही कि ज़्यादातर जो निर्णय है, डिसीजन है, वो पिता के द्वारा लिए जाते हैं, पुरुषों के द्वारा लिए जाते हैं। पिता का कहने का मतलब पुरुषों के द्वारा लिए जाते हैं। तो ये पितृसत्तात्मक समाज हो गया। ओके, उसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, फिफ्थ जो क्वेश्चन रहेगा, फिफ्थ क्वेश्चन है, भारत में पुरुषों और महिलाओं की साक्षरता दर कितनी है, ये हमें बताना है। देखिए 2011 के अकॉर्डिंग हमें डेटा देना है, तो 2011 की अगर हम बात करें तो नियर अबाउट 74% के आसपास भारत में साक्षरता दर थी, लिटरेसी दर थी। ओके, लिटरेसी रेट कितना था, 74%। अब हमें बताना है पुरुषों और महिलाओं का अलग अलग। तो देखिए इसमें से 82% के आसपास हमारे यहाँ पे पुरुष हैं, वो साक्षर हैं, जबकि नियर अबाउट सेवेंटी, सिक्सटी सिक्स परसेंट के आसपास महिलाएं हैं, वो साक्षर हैं। ठीक, यानी कि बयासी प्रतिशत पुरुष और छियासठ प्रतिशत, सिक्सटी सिक्स परसेंट के आसपास महिलाएं वो हमारे देश में साक्षर है, अकॉर्डिंग टू द 2011 सेंसस, 2011 की जनगणना के अनुसार। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा, समान वेतन अधिनियम क्या है। समान वेतन अधिनियम क्या है ये हमें बताना है। देखिए इसका अर्थ है कि एक जैसे काम के लिए एक समान वेतन मिलना। आमतौर पे ज़्यादातर पहले क्या होता था, पहले ये होता था कि महिला और पुरुषों के लिए एक जैसे काम के लिए अलग अलग वेतन था। तो जो समान वेतन अधिनियम है ये निश्चित करता है कि अगर एक जैसा कार्य किया जा रहा है, चाहे वो किसी के द्वारा भी किया जा रहा है, तो उसके लिए वेतन भी एक जैसा होना चाहिए। ये भी समानता की तरफ एक कदम था, ये भी महिला समानता की तरफ एक कदम था। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा सेवंथ क्वेश्चन है, सातवां हमारा प्रश्न है, भारत में सामाजिक विभाजन के किन्हीं दो आधारों का उल्लेख कीजिए। कि भारत में देखिए काफ़ी ज़्यादा विभिन्नता है, समाज में विभिन्नता पाई जाती है, तो ये विभिन्नता किसके आधार पे है? तो देखिए सामाजिक विभाजन है भारत में धर्म के आधार पर, आपस में लोग कहीं ना कहीं विभाजित है। दूसरा है जाति के आधार पर विभाजित है। तीसरा अगर हम कहें तो हम ये कह सकते हैं कि धन के आधार पर, जो अर्थ है उसके आधार पर, पैसे के आधार पर भी अमीर गरीब, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सामाजिक विभाजन है। तो इसमें सबसे मुख्य जो दो आधार भारत में पाए जाते हैं वह धर्म के आधार पर और जाति के आधार पर। उसके बाद एट्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा इस चैप्टर से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में, देखिए किसने कहा है धर्म को राजनीति से कभी अलग नहीं किया जा सकता? तो ये गांधी जी का कथन है। ओके, गांधी जी ने कहा कि धर्म को राजनीति से कभी अलग नहीं किया जा सकता। हालांकि उनके अनुसार धर्म का अलग ही कुछ अर्थ था जिसके हम आगे बात करने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, नाइन्थ क्वेश्चन हमें दिया गया, पारिवारिक कानून क्या है। देखिए नाइन्थ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर में से बनेगा कि पारिवारिक कानून क्या होते हैं, कि वे कानून जो परिवार से संबंधित मामलों जैसे विवाह, तलाक, गोद लेने, विरासत इत्यादि से संबंधित होते हैं तो उन्हें पारिवारिक कानून कहा जाता है। ओके, हमारे देश में अलग अलग धर्मों के अनुयायियों के लिए अलग अलग पारिवारिक कानून है, यानी कि हमारे संविधान ने इस प्रकार की स्वतंत्रता दे रखी है कि हर एक धर्म के लिए उनके जो भी रीति रिवाज होते हैं उनके अनुसार अलग अलग पारिवारिक कानून है। ओके, तो पारिवारिक कानून वो कानून है जो परिवार से संबंधित मामलों जैसे विवाह, तलाक, गोद लेने या विरासत आदि से संबंधित है और हमारे देश में अलग अलग धर्मों के अनुयायियों के लिए अलग अलग पारिवारिक कानून है।
उसके बाद टेंथ क्वेश्चन देखिए, टेंथ जो हमारा क्वेश्चन है, जो हमारा एट्थ क्वेश्चन था उसी से रिलेटेड है कि धर्म और राजनीति के संबंध में गांधी जी के क्या विचार थे, ये हमें बताना है। तो गांधी जी कहा करते थे कि धर्म को राजनीति से कभी अलग नहीं किया जा सकता। धर्म से उनका तात्पर्य हिंदू धर्म या इस्लाम धर्म या ईसाई धर्म इत्यादि से नहीं था, बल्कि नैतिक मूल्यों से था जो सभी धर्मों का आधार है। यानी कि उनका अर्थ नैतिकता से था, सभी अच्छी बातों से था, और वो जो नैतिकता है वो हर एक व्यक्ति में होनी चाहिए और वो नैतिकता राजनीति में भी होनी चाहिए। ओके, इसलिए वो कहते थे कि अगर राजनीति से धर्म को अलग कर दिया तो राजनीति का आधार ही नहीं हो जाएगा, आधार ही कहीं ना कहीं गायब हो जाएगा। वो जब आधार नहीं रहेगा तो राजनीति भ्रष्ट हो जाएगी, और जब राजनीति भ्रष्ट हो जाएगी तो शासन है वो कुशासन में बदल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। नेक्स्ट इलेवंथ हमारा क्वेश्चन है कि एक धर्मनिरपेक्ष राज्य क्या है, किस राज्य या देश को हम धर्मनिरपेक्ष कहेंगे? तो एक ऐसा राज्य या देश जिसमें लोग किसी भी धर्म का पालन करने या ना पालन करने के लिए स्वतंत्र हो, उसे हम धर्मनिरपेक्ष देश कहेंगे। देखिए, एक ऐसा देश, राज्य का मतलब यहाँ देश से, एक ऐसा राज्य या देश जिसमें वहाँ के लोगों को ये आज़ादी हो कि वो किसी भी धर्म का पालन कर सकते हैं और किसी धर्म का ना पालन करें, ये उनका पर्सनल मैटर है, तो उसे हम धर्मनिरपेक्ष देश कहेंगे। अब अपने देश की बात करें तो अपने देश धर्मनिरपेक्ष देश है। कैसे है? क्योंकि यहाँ पे सभी जितने भी निवासी हैं उनके पास ये आज़ादी है कि वो किसी धर्म को फॉलो करें या ना फॉलो करें। ओके, और हमारे यहाँ पर धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होता। अपने यहाँ पर चाहे वो किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, उस उन सभी के लिए एक जैसे नियम कायदे कानून है। ओके, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। तो धर्मनिरपेक्ष देश कौन सा होता है? एक ऐसा राज्य या देश जिसमें लोग किसी भी धर्म का पालन करने या ना करने के लिए स्वतंत्र हो, जहां पर धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव ना होता हो। तो भारत भी धर्मनिरपेक्ष देश है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा वन मार्कर में ट्वेल्थ क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किन्हीं दो प्रावधानों का उल्लेख करें जो भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य बनाते हैं, ये हमें बताना है। तो देखिए, पहला, भारत का अपना कोई आधिकारिक धर्म नहीं है, ठीक, पहली चीज। दूसरा ये कि भारत में धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होता, इससे सिद्ध होता है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टींथ हमारा रहेगा वन मार्कर में, किन्हीं चार समाज सुधारकों के नाम बताइए जिन्होंने एक ऐसे समाज की स्थापना के लिए प्रयास किया जिसमें जातिगत असमानताएं ना हो। यानी कि चार समाज सुधारकों के नाम बताने हमें जिन्होंने जाति प्रथा के खिलाफ संघर्ष किया था। तो इसमें महात्मा ज्योतिबा फुले, गांधी जी, बी आर अंबेडकर, पेरियार रामास्वामी, इन सब का नाम हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं पर्टिकुलरली, क्योंकि इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है भारत से जातिगत असमानताओं को समाप्त करने में। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, वन मार्कर में जाति व्यवस्था को समाप्त करने के कोई दो उपाय सुझाइए, या फिर हम यूं भी कह सकते हैं कि जाति व्यवस्था की जो पकड़ है वो ढीली हुई है। ओके, जाति प्रथा है वो कमज़ोर हुई है, जातिवाद कमज़ोर हुआ है, तो उसके पीछे दो कारण बताने हमें। तो उसके पीछे दो कारण है, एक तो शिक्षा का प्रसार और दूसरा शहरीकरण। शिक्षा के प्रसार से लोग अवेयर हुए, जागरूक हुए, इस बात को समझने लग गए कि कोई भी व्यक्ति है वो जाति से ना तो बड़ा होता है नहीं छोटा होता है, बल्कि उसके कर्म है वो उसे छोटा या बड़ा बनाते हैं। दूसरा, शहरीकरण से लोग है वो एक दूसरे के संपर्क में आए, एक दूसरे को जानने समझने का ज़्यादा मौका मिला, एक ही कॉलोनी में अलग अलग धर्म या जाति के लोग रहने लगे, तो इससे भी वो जातिवाद की जो आ, कह सकते हैं जो कड़ियाँ थी वो टूटनी शुरू हो गई। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिफ्टींथ हमारा क्वेश्चन दिया गया, फिफ्टींथ क्वेश्चन है कि राइट द अप्रोप्रिएट टर्म, कि हमें अप्रोप्रिएट टर्म बतानी कि इसको क्या कहेंगे। जैसे एक व्यक्ति जो कहता है कि धर्म समुदाय का प्रमुख आधार है, ऐसे व्यक्ति को क्या कहेंगे? वो व्यक्ति कहलाएगा सांप्रदायिकतावादी। सांप्रदायिकतावादी व्यक्ति उसे कहेंगे, क्योंकि वो धर्म को ही आधार मान रहा है समुदाय का। दूसरा, एक व्यक्ति जो महिलाओं और पुरुषों के लिए समान अधिकारों और अवसरों में विश्वास करता है, ऐसे व्यक्ति को हम नारीवादी व्यक्ति कहेंगे। ओके, और ऐसे आंदोलन को हम नारीवादी आंदोलन कहते हैं। ओके, तो ये एक व्यक्ति जो महिलाओं और पुरुषों के लिए समान अधिकारों और अवसरों में विश्वास रखता है, तो उस व्यक्ति को हम कहेंगे नारीवादी व्यक्ति। ये आपके बोर्ड एग्जाम में एक या दो बार आपके एग्जाम में रिपीट भी हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन को देखिए, वन मार्कर का ये हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा। सिक्सटीन्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति का जनसंख्या प्रतिशत कितना है, ये हमें बताना है। तो ये 16.6% है। 2011 की जनगणना के अनुसार अगर बात की जाए तो हमारे देश में लगभग 17% के आसपास अनुसूचित जाति की जनसंख्या है। ओके, तो ये थी हमारे इस चैप्टर के most important one marker question. Now let's move to the next segment, और अगले सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के most important two and three marker question, यानी कि short answer type question. Short answer type question में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि सांप्रदायिकता का मुकाबला करने की तत्काल आवश्यकता है, व्याख्या कीजिए। जैसे एक कथन हमें दिया गया कि जो सांप्रदायिकता है यानी कि जो धर्म आधारित राजनीति है उसका मुकाबला करने की तत्काल आवश्यकता है, तुरंत में हमें उसका कुछ ना कुछ हल निकालना पड़ेगा। एक्सप्लेन करना कि ऐसा क्यों, ऐसा क्या है। तो देखिए जो सांप्रदायिकता होती है वो क्या होती है, धर्म आधारित राजनीति होती है। ठीक, समझ में आ गया ना। अब उसको हमें निपटाना है, उसका सामना करना है। क्यों, इसके कारण क्या है? पहला ये कि सामाजिक तनाव और संघर्षों से बचने के लिए, क्योंकि धर्म आधारित राजनीति है उसे समाज है वो बंट जाता है, समाज में तनाव फैलता है, समाज में ग्रुप बन जाते हैं, समाज में समूह बन जाते हैं, समाज में यूं कह सकते हैं कि समाज का विखंडन हो जाता है। और अगर हमें इस सामाजिक तनाव से बचना है, अगर हमें सामाजिक अस्थिरता से बचना है, अगर हमें सामाजिक संघर्ष, आपसी जो तनाव है, झगड़ा है, उससे अगर हमें बचना है तो ज़रूरी है कि हम सांप्रदायिकता का सामना तुरंत करें। दूसरा ये कि राजनीतिक अस्थिरता से बचने के लिए जब जब किसी भी देश में धर्म के नाम पर झगड़े हुए हैं, सांप्रदायिक दंगे हुए, झगड़े हुए, देश में राजनीतिक अस्थिरता आई है और जब राजनीतिक अस्थिरता आती है तो विकास कहीं पीछे छूट जाता है। तो राजनीतिक अस्थिरता से बचने के लिए भी जरूरी है कि हम धर्म आधारित राजनीति का विरोध करें। तीसरा है दंगे या हिंसा जैसी स्थिति जो स्थिति है उससे बचने के लिए भी जरूरी है कि हम सांप्रदायिकता का मुकाबला है वो तत्काल करें। ओके, क्योंकि जो धर्म आधारित राजनीति है वो उसका मुख्य टारगेट क्या होता है? आपस में बांटना, फूट डालना। और वो अगर होता है कब होगा? उसका जो एक्सट्रीम रूप होगा ना, एक्सट्रीम रूप ये होगा कि झगड़े होंगे, दंगे होंगे। हम क्या देखते हैं? हम यही देखते हैं धर्म आधारित राजनीति होती है। और ये कब गर्माती है? ये तब गर्माती है जब इलेक्शन आने वाले होते हैं। कौन से राज्यों में गर्माती है? जहां पर इलेक्शन होने होते हैं। उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाता है। हर व्यक्ति को अपने परिवार से मतलब होता है, अपनों से मतलब होता है, हर व्यक्ति कमाने में बिजी होता है, उसे धर्म से कोई मतलब नहीं होता, धर्म उसका पर्सनल मैटर होता है। लेकिन जब ये राजनीति के साथ घुस जाता है, यानी कि राजनीति धर्म के अंदर आ जाती है, तब सारा का सारा फसाद शुरू होता है। तो अगर हमें हिंसा, दंगे इस प्रकार की स्थिति से बचना है तो हमें सांप्रदायिकता का मुकाबला तत्काल करने की आवश्यकता है। इसके साथ साथ बहुसंख्यक समुदाय के प्रभुत्व से बचने के लिए भी कई बार ऐसा होता है, जैसे हमने केस स्टडी में श्रीलंका की कहानी देखी कि अगर हमने धर्म आधारित राजनीति को बढ़ावा दिया तो कहीं ना कहीं बहुसंख्यकवाद की तरफ आगे बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। तो बहुसंख्यक समुदाय उसके दबदबे से बचने के लिए भी जरूरी है कि सांप्रदायिकता है उसका सामना तत्काल किया जाए। ओके, तो ये सब कुछ हम कह सकते हैं। इसमें कुछ और भी आप ऐड कर सकते हो, जैसे कि देश के विकास के लिए, देश में शांति सुनिश्चित करने के लिए, देश की एकता के लिए भी हमें सांप्रदायिकता का मुकाबला तत्काल करने की आवश्यकता है। ओके, तो ये रहेगा आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो टू और थ्री मार्कर के लिए इंपॉर्टेंट है। Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा कि भारत में महिलाओं का राजनीतिक प्रतिनिधित्व बहुत कम है। इस कथन को हमें न्यायोचित ठहराना कि ये कथन सही है। ओके, यानी कि भारत में महिलाओं का राजनीतिक प्रतिनिधित्व बहुत कम है, ये कह रहे हैं हमें, ठीक, और हमें बताना है कि भाई बिल्कुल सही कह रहे हो आप, ठीक। तो इसमें देखिए कि हम तीन तर्क देंगे। पहला ये कि लोकसभा में निर्वाचित महिला सदस्यों का प्रतिशत कभी भी कुल सदस्य संख्या के 10% तक नहीं पहुंचा है। पहला प्रूफ ये कि लोकसभा में कभी भी महिला सदस्यों का प्रतिशत है वो कुल सदस्यों संख्या का 10% नहीं पहुंचा है। इससे पता चलता है कि महिलाओं का राजनीतिक प्रतिनिधित्व बहुत कम है। दूसरा, राज्य की विधानसभाओं में महिलाओं की हिस्सेदारी 5% से भी कम है। अभी वर्तमान की भी बात करें तो राज्य की विधानसभाओं में महिलाओं की हिस्सेदारी 5% के आसपास भी नहीं होती है। तीसरा, सरकार में जब भी कोई महिला मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री होती है तब भी कैबिनेट में मंत्रियों में अधिकांश पुरुष सदस्य ही होते हैं, महिला ही नहीं होती है। तो इससे पता चलता है कि देश में राजनीति में महिलाओं की भागीदारी वो काफ़ी कम है, यानी कि लोकसभा में कभी भी वो दस प्रतिशत तक नहीं पहुंची है। विधानसभा की बात करें तो कभी भी उनकी भागीदारी वो पाँच प्रतिशत से ज़्यादा नहीं रही है। ऐसे ही जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, कैबिनेट जो मंत्री होते हैं, चाहे जो मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री महिलाएं क्यों ना हो, तब भी पुरुषों का ही दबदबा होता है मंत्रिपरिषद में, यानी महिलाओं की भागीदारी तब भी कम रहती है। तो इनसे पता चलता है कि राजनीति में महिलाओं की भागीदारी है हमारे देश में कम है और कम रही है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन हमें दिया गया टू और थ्री मार्कर में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, कि धर्म और राजनीति के बारे में गांधी जी के क्या विचार थे। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है वन मार्कर के लिए भी और आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के लिए भी। तो देखिए गांधी जी का मानना था कि धर्म को राजनीति से कभी अलग नहीं किया जा सकता, पहली चीज़। दूसरा कि धर्म से उनका तात्पर्य हिंदू या इस्लाम या सिख ईसाई इत्यादि किसी विशेष धर्म से नहीं था, बल्कि नैतिक मूल्यों से था जो सभी धर्मों का आधार होते हैं। यानी कि वो नैतिक मूल्यों की बात करते थे और वो नैतिक मूल्य है वो चाहते थे कि राजनीति में होने अनिवार्य है, तभी राजनीति हो देश की समाज सेवा से जुड़ पाएगी। उनका मानना था कि राजनीतिक धर्मों से ली गई नैतिकता, राजनीति है वो धर्मों से ली गई नैतिकता द्वारा निर्देशित या नियंत्रित होनी चाहिए, क्योंकि तभी जो राजनीति है वो स्वच्छ हो पाएगी, तभी राजनीति है वो समाज और देश के हित में हो पाएगी। इसलिए वो चाहते थे कि नैतिकता है यानी कि जो धर्म से जुड़ी हुई है वो राजनीति के साथ जुड़ी होनी चाहिए। तो ये विचार थे गांधी जी के धर्म और राजनीति के बारे में। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला हमारा प्रश्न रहेगा, फोर्थ क्वेश्चन है कि जाति के अलावा चुनावी राजनीति में कौन से अन्य कारक मान्य मायने रखते हैं। देखिए जाति के आधार पे तो भारत में देखिए बहुत बंटा हुआ जाति के आधार पे, जाति के आधार पे तो चुनाव लड़े ही जाते हैं, ओके, जाति के आधार पे टिकटें वगैरह दी जाती है, लेकिन उसके बाद और कौन-कौन से मुद्दे हैं जो चुनावों को या राजनीति को प्रभावित करती हैं या राजनीति में मायने रखते हैं। तो पहला इसमें रहेगा समुदाय के आधार पे, ओके, जो जाति के अलावा समुदाय विशेष, देखिए जाति तो सब कास्ट हो गई, एक समुदाय होगा कि हम इस ग्रुप में आते हैं, हम इस ग्रुप में आते हैं, किसी पर्टिकुलर जाति में आते हैं, तो वो समुदाय बन जाता है कि हम इस पर्टिकुलर, जैसे हम पंजाबी वर्ग से आ रहे हैं, हम बनिया वर्ग से आ रहे हैं, हालांकि वो जाति तो अलग अलग फिर आगे चल के और भी हो जाती है, ओके, तो वो समुदाय के आधार पे वोटिंग होती है कि चलिए जाति का तो नहीं है लेकिन हमारे समुदाय का है, उस आधार पे वोटिंग होती है हमारे यहाँ इलेक्शन में। दूसरा, धर्म के आधार पे राजनीति भी होती है। आमतौर पे कई जगह पे जहाँ पे अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं तो वहाँ पे धर्म के आधार पर भी वोटिंग की जाती है, उसमें सच्चा या अच्छा कहीं नहीं देखा जाता, धर्म के आधार पर वोटिंग कर दी जाती है।
तीसरा है सरकार का प्रदर्शन, ये भी राजनीति को या चुनावी राजनीति को प्रभावित करता है। यानी कि पहला तो है कि जाति के आधार पर वोट होते हैं, जाति के आधार पर नहीं तो समुदाय के आधार पर वोटिंग की जाती है। इसके अलावा धर्म के आधार पर भी राजनीति खूब चमकाई जाती है। इसके साथ साथ सरकार का प्रदर्शन है वो भी चुनावी राजनीति को प्रभावित करता है। जैसे हम दिल्ली की बात करें या जहाँ पर भी जिन भी स्टेट में गवर्नमेंट रिपीट हुई है तो कह भी सकते हैं कि वहाँ पर लोगों को काम पसंद आया होगा, ओके, उसके आधार पर दोबारा से गवर्नमेंट है वो रिपीट हुई है। तो सरकार का प्रदर्शन कैसा रहा है, सरकार ने किस प्रकार के काम किए हैं, वो भी मायने रखता है जब भी चुनाव होते हैं। ओके, तो जाति के अलावा समुदाय, धर्म और सरकार की जो परफॉर्मेंस है वो मैटर करती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा, फिफ्थ जो क्वेश्चन रहेगा, फिफ्थ क्वेश्चन को देखिए। पांचवा हमारा प्रश्न है कि जाति समकालीन भारत से अभी भी गायब नहीं हुई है। इस कथन की पुष्टि के लिए कोई तीन उदाहरण हमें देने, कोई तीन एग्जाम्पल देने कि भारत में अभी भी देखिए जाति है वो पूरी तरीके से गायब नहीं है। तीन एग्जाम्पल देकर के हमें बताना है। पहला, यानी कि जाति की जो पकड़ थी, जिसको हम कहते हैं कि वो नाम के लिए गायब हुई है, वास्तव में गायब नहीं हुई है। कैसे? देखिए, अधिकांश लोग अभी भी अपनी जाति या समुदाय में विवाह करते हैं, यानी कि अभी भी वो जाति से ही जुड़े हुए हैं, जाति से बाहर नहीं निकले हैं। अधिकांश लोग अभी भी 99% जो लोग हैं वो अपनी ही जाति या समुदाय में मैरिज करते हैं। दूसरा, संविधान में प्रावधानों के बावजूद जो छुआछूत है वो अभी भी कहीं ना कहीं कुछ बैकवर्ड तबकों में जहाँ पर एजुकेशन नहीं फैली है तो वहाँ पर अभी भी वो जड़ें जमाई हुए, पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुई है। तीसरा, सदियों के फ़ायदे नुकसान के प्रभाव आज भी समाज में महसूस किए जाते हैं कि जो पिछड़े वर्ग हैं वो अभी भी कुछ इलाकों में पिछड़े रह गए हैं और जो कुछ वर्ग है वो आगे निकल गए हैं, तो वो अभी भी समाज में दिखाई दे रहा है कि जो कि जाति के आधार पे जो वर्ग बने थे उसका असर अभी भी है। इसके साथ साथ तथाकथित जो कहा जाता है, हालांकि कोई भी अपर या फिर लोअर कास्ट होती नहीं है, एक समान होते हैं, लेकिन फिर भी जो निम्न जाति, तथाकथित जो निम्न जाति हैं, उनके लोगों के बड़े समूह की अभी भी शिक्षा तक पहुंच नहीं है। बहुत सारे इलाके हैं जहां पर आप अगर देखोगे तो कुछ वर्ग या तबके ऐसे मिलेंगे जहां पर शिक्षा की पहुंच उतनी ज़्यादा नहीं है, उतनी ज़्यादा शिक्षा का प्रचार प्रसार नहीं हो पाया। तो इससे पता चलता है कि अभी भी जाति की जड़ें हैं, कमज़ोर जरूर हुई है लेकिन उखड़ी नहीं है। तो ये था हमारा फिफ्थ क्वेश्चन जो कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। सिक्स्थ क्वेश्चन को देखिए, छठा हमारा प्रश्न रहेगा कि राजनीति में महिलाओं के प्रतिनिधित्व को सुधारने के लिए उठाई जा सकने वाले किन्हीं चार कदमों का उल्लेख करना है। देखिए, राजनीति में महिलाओं की भागीदारी कम है, ऊपर हमने बात की थी लोकसभा में इनकी भागीदारी 10% भी नहीं है, 10% भी 10% से भी कम महिलाओं की भागीदारी रहती है।
इसी तरीके से विधानसभा की बात करें तो वहाँ पर जो सदस्य संख्या उसका पाँच प्रतिशत भी महिलाएं नहीं होती है। ऐसी अगर हम बात करें तो कैबिनेट मिनिस्ट्री या मंत्रिपरिषद की बात करें तो उसमें भी महिलाओं की भागीदारी काफ़ी कम रहती है। अब उस भागीदारी को बढ़ाया कैसे जा सकता है, उसके लिए क्या प्रयास किए जा सकते हैं, उससे रिलेटेड हमें कुछ सजेशन देने हैं। तो देखिए, पहला है साक्षरता दर में वृद्धि करके। ये जब साक्षरता दर में वृद्धि होगी तो महिलाएं अपने हक के लिए अपने आप खड़ी हो जाएगी। अभी देखिए महिला साक्षरता दर है वो बहुत कम है पुरुषों की तुलना में। इसके साथ साथ जो महिलाओं में साक्षरता दर है उसमें भी ये मिलेंगे, एट्थ है, टेंथ है, ट्वेल्थ है। उसके बाद आमतौर पे स्कूलों में अब लड़कियों को आमतौर पे आगे पढ़ने के उतने अवसर नहीं मिल पाते। आप आगे चल के जब रेशो को देखते हो तो इलेवन ट्वेल्थ में रेशो है वो कम हो जाता है। जब आप आगे चलते हो कॉलेज में तो वो रेशो गर्ल्स का आपको कम दिखाई देता है, जैसे जैसे हायर एजुकेशन की तरफ जाते हैं। तो साक्षरता दर में अगर वृद्धि की जाए तो दो फायदे होंगे। एक तो ये कि महिलाएं अपने अधिकारों को लेकर के जागरूक होगी, दूसरा ये कि समाज की सोच में भी बदलाव आएगा। तो ज़रूरी है कि साक्षरता दर में वृद्धि हो और क्वालिटी एजुकेशन है उसमें भी वृद्धि होनी चाहिए। उसके बाद सेकंड जो तरीका हो सकता है कि महिलाओं के लिए लोकसभा और राज्यसभा विधान राज्य विधानसभाओं में कुछ सीटें आरक्षित की जा सकती है। बहुत अच्छा सजेशन है, थर्टी थ्री परसेंट एटलीस्ट तैंतीस प्रतिशत सीटें आरक्षित कर दी जाए, जैसे कि पंचायत चुनाव में होता है, जो लोकल गवर्नमेंट बॉडीज़ के इलेक्शंस होते हैं उसमें रिजर्वेशन होती है, तो वहाँ हो सकती है, तो लोकसभा और विधानसभा में भी तो हो सकती है। तो वहाँ पे अगर रिजर्वेशन दे दी जाए तो एटलीस्ट थर्टी थ्री परसेंट महिलाएं तो पहुंचेगी, बाकी महिलाओं के लिए रास्ता खुल जाएगा। ओके, ये भी किया जा सकता है। तीसरा, निर्वाचित निकायों में महिलाओं के उचित अनुपात के लिए इसे कानूनी रूप से अनिवार्य करना, जैसे कि जो भी लोकल बॉडीज़ के इलेक्शंस हैं, जो भी कहीं पर भी इलेक्शंस होते हैं, उसमें कानूनी तौर पर अनिवार्य कर दिया जाए कि इतना आरक्षण रहेगा, इतने प्रतिशत सीटें वो सुरक्षित रहेगी केवल और केवल महिलाओं के लिए। इससे भी उनके जो प्रतिनिधित्व है, भागीदारी है, उसमें बढ़ोतरी होगी। इसके साथ साथ नौकरियों में महिलाओं की भागीदारी बढ़ा करके, ताकि इससे एक माहौल तैयार होगा। जो नौकरियां हैं उसमें भी भागीदारी, कुछ सीटें जैसे दिल्ली में होता है या बाकी स्टेट में भी ऐसा किया जाए कि जब भी जॉब वैकेंसीज निकले तो उसमें से उतनी ही वैकेंसीज महिलाओं के लिए निकलनी चाहिए। जब उनकी भागीदारी बाहर बढ़ेगी, जॉब में बढ़ेगी, तो एक तो उनको आगे बढ़ने के लिए ट्रेनिंग मिलेगी, बाकी को मोटिवेशन मिलेगा, माहौल भी तैयार होगा। तो ये चार कदम हैं जो उठाए जा सकते हैं जिससे कि राजनीति में महिलाओं की भागीदारी में बढ़ोतरी होगी निश्चित तौर पर। चलिए नेक्स्ट सेगमेंट की बात करते हैं और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के most important long answer type questions, यानी कि फाइव मार्कर क्वेश्चन। इसमें देखिए फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा कि नारीवादी आंदोलन क्या है और उनकी प्रमुख मांगे क्या है, ये हमें बताना है।
तो वह आंदोलन जो जीवन के सभी पक्षों में, सभी पहलुओं में पुरुषों और महिलाओं की समानता की बात करता है, उस आंदोलन को हम बोलते हैं नारीवादी आंदोलन। ओके, और उस व्यक्ति को जो इन बातों का समर्थन करता है उसे हम नारीवादी बोलते हैं। ओके, और ऐसे आंदोलन को हम नारीवादी आंदोलन बोलते हैं। इनकी प्रमुख मांगे क्या, सिंपल सी है, महिलाओं के लिए एक समान अधिकार, कि महिलाओं के लिए भी वही अधिकार होने चाहिए जो पुरुषों को मिले हैं। दूसरा, विश्व भर में महिलाओं को मतदान के अधिकार का विस्तार करना। आज भी बहुत सारे देश हैं जहां महिलाओं को मतदान का अधिकार नहीं प्राप्त है। जैसे सऊदी अरब की बात करें तो रिसेंटली उन्हें सीमित अधिकार मिले हैं, लोकल बॉडीज़ के इलेक्शंस में वो वोट डाल सकते हैं। तो बहुत से देश हैं जहां पर आज भी मतदान का अधिकार है वो एक समान रूप से महिलाओं को नहीं मिला। जैसे ब्रिटेन की बात करते हैं, 1928 में जाकर के वहाँ पर महिलाओं को वोटिंग राइट्स मिले हैं। फ्रांस की बात करते हैं, अभी हमारे देश की आज़ादी के आसपास उनको वोटिंग राइट्स मिले हैं। तो एक ये भी मांग है कि महिलाओं को मतदान का एक समान अधिकार मिलना चाहिए। महिलाओं को राजनीतिक और कानूनी स्थिति की को बेहतर बनाना, एक मांग ये है कि महिलाओं की राजनीतिक और कानूनी स्थिति है उसको बेहतर बनाने का प्रयास करना है। इसके लिए इनकी एक मांग ये भी है कि महिलाओं के लिए चाहे वो मंत्रिपरिषद हो, चाहे वो पार्लियामेंट हो, वहाँ पर उनके लिए पदों को आरक्षित किया जाए, ये भी इनकी मांग है। महिलाओं के लिए शैक्षिक और करियर के अवसरों में सुधार करना, ताकि उनके लिए जॉब करने के लिए और ज़्यादा अवसर बेहतर हो पाए, तो ये भी इनकी प्रमुख मांग है। तो ये चार प्रमुख मांगे हैं: महिलाओं के लिए एक समान अधिकार, विश्व भर में महिलाओं को मतदान के अधिकार का विस्तार, महिलाओं को राजनीतिक और कानूनी स्थिति को बेहतर बनाना और महिलाओं के लिए शैक्षिक और करियर के अवसरों में सुधार करना। ओके, तो कॉमन सेंस से आप इसको लिख सकते हो, नीड नॉट टू वरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है ये भी बहुत आसान सा क्वेश्चन है कि सांप्रदायिकता क्या है और सांप्रदायिक लोगों की प्रमुख मान्यताएं क्या है। देखिए, पहली बात सांप्रदायिकता यहाँ पे मेंशन करना, मैंने मेंशन नहीं किया कि धर्म आधारित राजनीति को हम सांप्रदायिकता कहते हैं। जब धर्म के आधार पर राजनीति की जाती है तो उसे हम सांप्रदायिकता कहते हैं, और सांप्रदायिकता किसी भी समाज, देश के लिए हमेशा ये खतरनाक होती है, हानिकारक होती है। अब इसकी प्रमुख मान्यताएं क्या होती है, जो सांप्रदायिक लोग होते हैं वो क्या मानते हैं? ओके, वो क्या मानते हैं? पहला कि एक विशेष धर्म के अनुयायियों को एक समुदाय से संबंधित होना चाहिए। वो ये मानते हैं कि एक धर्म के लोग हैं वो दूसरे धर्म के लोगों के साथ मिक्सअप ही नहीं हो सकते। ओके, यानी कि एक धर्म विशेष के लोग हैं वो दूसरे धर्म विशेष के लोगों से अलग होते हैं, वो अलग समुदाय होता है। दूसरा, उनके मौलिक हित समान होते हैं। दूसरा, वो ये मानते हैं कि एक धर्म के लोगों के हित और दूसरे धर्म के लोगों के हित अलग अलग होते हैं और एक धर्म के लोगों के हित है वो एक जैसे होते हैं। ठीक। तीसरा, जो लोग विभिन्न धर्मों का पालन करते हैं वे एक ही सामाजिक समुदाय के नहीं हो सकते। तीसरा, ये जो सांप्रदायिक लोग हैं ये मानते हैं कि अलग अलग धर्म के लोग हैं वो एक समुदाय का हिस्सा कभी नहीं बन सकते।
चौथा, विभिन्न धर्मों के लोग एक राष्ट्र में समान नागरिक रूप में नहीं रह सकते, यानी कि ये जो चीज़ आती है वहाँ पर जाकर के सारी गड़बड़ शुरू हो जाती है। तो जो ये सारी मान्यताएं होती है सांप्रदायिक लोगों की, यानी कि सांप्रदायिकता क्या है, धर्म आधारित राजनीति को हम सांप्रदायिकता कहते हैं, जो देश या समाज के लिए हानिकारक होती है। और जो सांप्रदायिक लोग होते हैं उनकी मान्यताएं होती है कि एक विशेष धर्म के अनुयायियों को एक समुदाय से संबंधित होना चाहिए, कभी भी दो धर्म के अनुयायी है वो एक समुदाय का हिस्सा नहीं हो सकते, ये ऐसा मानते हैं। दूसरा, एक धर्म के अनुयायियों के मौलिक हित समान होते हैं। तीसरा, जो लोग विभिन्न धर्मों का पालन करते हैं वो एक समाज या समुदाय से नहीं जुड़ सकते हैं। और चौथा, विभिन्न धर्मों के लोग एक राष्ट्र में नहीं रह सकते, समान तौर पर, एक समान तौर पर नहीं रह सकते, यानी कि ये सांप्रदायिक लोगों की प्रमुख मान्यताएं होती है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन रहेगा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, राजनीति भी जाति व्यवस्था को प्रभावित करती है, व्याख्या कीजिए कि राजनीति है वो भी जाति व्यवस्था को प्रभावित करती है। देखिए जाति व्यवस्था तो राजनीति को प्रभावित करती है, लेकिन राजनीति भी जाति व्यवस्था को प्रभावित करती है। देखिए इसमें तीन हम पॉइंट लिखेंगे, ये थ्री मार्कर के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए विस्तृत आधार का निर्माण। अब देखिए जो ज़्यादातर जातियां हैं वो अपने आधार को बढ़ाने की कोशिश करती है। क्यों कोशिश कर रही है कि अपना आधार बढ़ाया जाए कि ये भी हमारी जाति में आता है, ये भी हमारी जाति में आता है, ये भी हमारी जाति में आता है। वो ऐसा क्यों कर रही है? वो वोट बैंक के लिए कर रही है, क्योंकि उन्हें ये पता है कि राजनीति में बोलबाला दबदबा उसका होता है जिसका बड़ा वोट बैंक होता है, उसकी सुनी जाती है जिसका बड़ा वोट बैंक होता है। तो ये जो जाति है अपने आधार को फैलाने की कोशिश क्यों कर रही है अलग अलग जातियाँ, वो राजनीति का असर है। ओके, तो पहला कि विस्तृत आधार का निर्माण की राजनीति में उस जाति का दबदबा अधिक होता है, प्रभाव अधिक होता है जिसमें वोट बैंक बड़ा होता है, जिसका वोटर संख्या अधिक होती है। इसलिए जातियां हैं वो एक दौड़ में चल रही है कि अपने आधार को बढ़ाया जाए, तो आसपास की जो उपजातियां हैं वो अपने में शामिल करने का प्रयास करती है। दूसरा, जातियों का गठबंधन। दूसरा ये कि जातियों का गठबंधन भी किया जाता है कि ये अच्छा ठीक है, ये एससी में आ गई, ये भी हमारे यहाँ पे आ गए, अच्छा ये सारी जातियाँ ओबीसी में आ गई। तो वो गठबंधन करने की भी कोशिश की जा रही है कि हम सभी एक वर्ग में हैं, पिछड़ा वर्ग हो गया, दलित वर्ग हो गया। ओके, तो वो ऐसा क्यों किया जा रहा है? वो ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि जितना बड़ा गठबंधन होगा उतना बड़ा वोट बैंक होगा। और ये किसके लिए हो रहा है? राजनीति के लिए है, राजनीति के लिए हो रहा है ना, यानी कि राजनीति वो जातियों को प्रभावित करी है। और तीसरा है नए सामाजिक समूहों का निर्माण, जैसे आ, कह सकते हैं पिछड़ा वर्ग है, अगड़ा वर्ग है, सवर्ण वर्ग है, लाइक that, इस टाइप के समूह भी बन रहे हैं। ये नए नए समूह क्यों बन रहे हैं? ये भी राजनीति का ही प्रभाव है। तो यूँ कह सकते हैं कि राजनीति भी जाति व्यवस्था को प्रभावित करती है और कर रही है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फोर्थ क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन है कि जीवन के उन विभिन्न पहलुओं की व्याख्या कीजिए जिनमें भारत में महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये आपके एग्जाम में रहे। ओके, जीवन के उन पहलुओं की व्याख्या करनी है आपको, डिटेल में लिखना, मैंने यहाँ पे सिर्फ हेडिंग लिखी है कि जहाँ पर महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है। देखिए, पहला साक्षरता दर की बात की जाए तो आज भी आज़ादी के इतने वर्षों के बाद भी महिला साक्षरता दर है वो कम है पुरुषों की तुलना में। जैसे 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुषों की साक्षरता दर 82% है और महिलाओं की 66% है। और जब हम हायर एजुकेशन की बात करते हैं तो हायर एजुकेशन में महिलाओं का प्रतिशत है और कम होता जाता है। ओके, तो यहाँ पर हमें वो स्पष्ट तौर पर भेदभाव दिखाई देता है। दूसरा, अवैतनिक कार्य। आमतौर पर महिलाओं, भारत में श्रम का लैंगिक विभाजन किया गया और महिलाओं को ये जिम्मेवारी दी गई कि वो घर का काम करेंगे, बच्चों की केयर टेकर के तौर पे वो काम करेंगे, खाना बनाना उनका काम है, साफ़ सफाई उनका काम है। ये वो सारे कार्य महिलाएं करती हैं जो अवैतनिक होते हैं और उनको उतना महत्व हमारे समाज में नहीं दिया जाता, जबकि काम वो कर रही होती है। ओके, जो वर्किंग है वो अगर ढाई तीन बजे या पाँच बजे ऑफिस से आ रहा है तो उसके बाद वो मैं थक गया, जबकि महिलाएं भी तो घर पे काम कर रही होती है, उनका तो कोई संडे भी नहीं आता, उनके कोई समर वेकेशन या फिर विंटर हॉलीडेज़ भी नहीं आती, उनका हमेशा से वर्क होता है। संडे मतलब ओवरलोडेड एक्स्ट्रा वर्क हो जाता है। तो अवैतनिक कार्य भी उनको दिए गए हैं हमारे समाज के द्वारा और इससे भी एक भेदभाव झलकता है। इसके साथ लिंगानुपात को अगर हम देखें तो लिंगानुपात है वो महिलाओं के पक्ष में नहीं है। 2011 के अनुसार 940 हमारा लिंगानुपात है, तो ये महिलाओं के फेवर में नहीं है, यानी कि 1000 पुरुषों के पीछे 940 महिलाएं, ये भी दर्शाता है कि भारत में लिंग के आधार पर भेदभाव किया जाता है। लिंगानुपात क्या दिखाता है? लिंगानुपात हमेशा ये दिखाता है कि जहाँ पे समानता होगी वहाँ पे लिंगानुपात में ज़्यादा अंतर नहीं मिलेगा। पश्चिमी देशों की बात करें तो ज़्यादातर देशों में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है, क्योंकि वहाँ समानता है, महिलाओं को अधिकार प्राप्त है। ओके, इससे भी पता चलता है कि भारत में महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है। ऐसे ही घरेलू हिंसा की अगर बात करें तो घरेलू हिंसा के मामले है वो हमारे देश में बहुत ज़्यादा है और वो मामले महिलाओं के साथ हिंसा के मामले हैं वो ये दिखा रहे हैं कि भारत में आज भी भेदभाव किया जाता है। ओके, तो ये आप कुछ एग्जाम्पल दे सकते हो जिससे ये प्रूव किया जा सकता है कि भारत में महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है। उसके बाद एक पांचवा इसमें और भी मेंशन कर सकते हो जिसकी हमने बात की थी कि राजनीति में भागीदारी, कि राजनीति में भागीदारी है महिलाओं की बहुत कम है। लोकसभा में 10% से कम महिलाएं हैं। ऐसे ही राज्य विधानसभाओं की बात करें तो 5% से कम महिला सदस्य हैं। ऐसे मंत्रिपरिषद की बात करें तो उसमें महिलाएं कम दिखाई देती है। इससे भी पता चलता है कि भारत में लिंग के आधार पर या महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है या उनके लिए आगे बढ़ने के अवसर कम हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न रहेगा फिफ्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया कि राजनीति में जाति पर जोर कभी-कभी यह आभास दे सकता है कि चुनाव केवल जाति के बारे में और कुछ नहीं। क्या आमतौर पे देखिए जब राजनीति में जाति के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया जाता है और इससे ये लगता है कि चुनाव है वो जाति के आधार पर ही लड़े जाते हैं, ठीक, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन सच से ये बहुत दूर है। उदाहरण देकर के हमें समझाना कि लेकिन वो एक्चुअली में ऐसा नहीं है कि सिर्फ जाति के आधार पर ही चुनाव लड़े जाते हैं। तो उसके कुछ एग्जाम्पल देकर के बताना कि भाई ऐसा कुछ नहीं है। देखिए पहला कि एक निर्वाचन क्षेत्र में जातियों का मिश्रण होता है। पहली चीज़ ये कि जहाँ पर भी, चाहे वो लोकसभा की सीट हो, विधानसभा की सीट हो, जहाँ से चुनाव हो रहे हैं, वहाँ पे एक ही जाति के लोग थोड़ी रहते हैं, वहाँ पे अलग-अलग जातियों के लोग रहते हैं, तो किसी भी जाति का दबदबा होने के चांसेस तो नहीं होते। ओके, पहली चीज़। दूसरा ये कि जाति के भीतर भी जो विभिन्न विकल्प या पसंद होते हैं, कई बार ये होता है कि एक ही विधानसभा क्षेत्र है या लोकसभा क्षेत्र है, वहाँ पर किसी एक विशेष जाति के लोगों की संख्या ज़्यादा है, तो वहाँ पर भी तो बहुत सारे कैंडिडेट खड़े हो जाते हैं, उसमें से फिर देखा जाता है कि कौन बेहतर है उनके लिए। ओके, तो इससे भी ये कहा जा सकता है कि सिर्फ ये नहीं देखा जाता कि जाति देखी जा रही है, जाति में भी तो आपस में खींचतान होती है कि कौन सा व्यक्ति है जो बेहतर रहेगा उनके लिए, बेहतर विकल्प रहेगा, वो जीत जाता है। ओके, एक प्रभावशाली जाति पर जोर। तीसरा ये कह सकते हैं कि एक प्रभावशाली जाति है, कई बार उसके ऊपर जोर डाला जाता है कि अच्छा उससे कैंडिडेट, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि उसी से दो तीन कैंडिडेट खड़े हो गए जिसके वोट ज़्यादा थे, और जिस जाति के वोट कम थे उसका कैंडिडेट जीत जाता है क्योंकि उनके वोट आपस में बंट गए। ओके, इसे पता चलता है कि सिर्फ जाति के आधार पे चुनाव नहीं लड़े जाते, बल्कि ये देखा जाता है कि जिसको समर्थन कहाँ ज़्यादा मिल रहा है। इसके साथ साथ चुनाव का इतिहास भी ये कहता है कि किसी जाति विशेष से जो व्यक्ति है वो ज़रूरी नहीं कि वही उसी के आधार पे वोट डाले जा रहे हैं, क्योंकि जिस जाति के वोट अधिक है कई बार उसी जाति से संबंधित जो उम्मीदवार है वो चुनाव हार भी जाता है। अगर सिर्फ जाति के आधार पे चुनाव होते तो एक व्यक्ति जो उस जाति से जीत के आता उसे कभी हारना भी नहीं चाहिए था। तो इससे पता चलता है कि सिर्फ जाति के आधार पे चुनाव नहीं लड़े जाते, बल्कि उम्मीदवार की योग्यता, उम्मीदवार का प्रदर्शन, पार्टी की विचारधारा, ये सब कुछ भी मायने रखते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा सिक्स्थ क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप में कि भारतीय राजनीति में जाति की जो भूमिका है उसकी हमें व्याख्या करनी कि भारतीय जो राजनीति है उसमें जाति की मुख्य भूमिका है और वो कैसे है। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए कि जाति है उसके आसपास ही चुनाव घूमता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। देखिए कैसे कैसे भूमिका निभाती है जाति। पहला ये कि उम्मीदवार चुनते समय जाति को ध्यान में रखा जाता है, ये देखा जाता है कि किस जाति के कितने वोट हैं, किस जाति के कितने वोट हैं। आमतौर पे राजनीतिक पार्टी ये चाहती है कि हाँ जिस जाति के ज़्यादा वोट है उस जाति से उम्मीदवार को खड़ा किया जाए।
और कई बार जब दो तीन उम्मीदवार उस जाति से खड़े हो जाते हैं तो तब कुछ पार्टी ये भी देखती है कि अच्छा ठीक है, तीन इससे खड़े हो गए तो दूसरे नंबर पे जो जाति है उससे व्यक्ति को खड़ा कर दें, शायद हो सकता है हमें मौका मिल जाए। ओके, तो जब चुनाव में टिकटें दी जाती है उम्मीदवार चुनते समय जाति को ध्यान में रखा जाता है, जो भी पॉलिटिकल पार्टी है उनको टिकटें दे रही है। ठीक, ऐसी सरकार बनाते समय भी जाति को ध्यान में रखा जाता है कि अच्छा ठीक है, दो मंत्री हमारे इस वर्ग से होंगे, दो हमारे इस वर्ग से होंगे, दो इस कैटेगरी से होंगे, तो वो भी ध्यान में रखते हैं, सभी को साधने की कोशिश की जाती है। ऐसे ही चुनाव अभियान में भी आमतौर पे डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली जाति के नाम पर वोट माने जाते हैं कि भाई मैं तो आपके बीच में से हूँ, आप मुझे नहीं दोगे तो किसको दोगे, मैं तो आपके लिए ही आया हूँ। ओके, लाइक that indirectly और डायरेक्टली भी जाति के नाम पर वोट माने मांगे जाते हैं। ऐसे ही जाति आधारित राजनीतिक दल भी हैं। अगर हम बात करें भारतीय चुनाव में तो काफ़ी सारे ऐसे राजनीतिक दल हैं जो जाति विशेष से निकल कर के आए हैं और उसी जाति विशेष के ऊपर फोकस करते हैं। जैसे हम आ, बात करें बहुजन समाज पार्टी है जो कि दलित वर्ग को ही रिप्रेजेंट करती है, या ऐसे बहुत सारे आपको पॉलिटिकल पार्टीज मिल जाएगी जो पर्टिकुलर कास्ट से रिलेटेड पॉलिटिक्स करती है। और यूपी की बात करें छोटी छोटी ऐसी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं। बिहार की बात करें ऐसे दो तीन पॉलिटिकल पार्टीज हैं। ओके, तो इससे भी पता चलता है कि जाति है उसकी बड़ी भूमिका रहती है भारतीय राजनीति में। तो ये थे इस चैप्टर से रिलेटेड Mostimportantquestions. उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके कोई डाउट्स है, चाहे वो इस चैप्टर से रिलेटेड है या कुछ और आपके सजेशंस हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। इसके साथ साथ आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हो इंस्टाग्राम के ऊपर geography guru ऑफिशियल, जैसे कि स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, ज्वाइन कर लीजिए। और कोई भी डाउट क्वेश्चन से आप पूछोगे तो रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। इसके साथ साथ टेलीग्राम में भी आप वहां पर भी कनेक्ट हो सकते हो, geography guru चैनल है, वहाँ पे कनेक्ट होइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ फाइल्स अवेलेबल करवाई जाती है और कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी कर सकते हो, पर्सनली भी कनेक्ट हो सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.